कि मिटी के विकेट पर हम बात करेंगे तो मिटी के विकेट पर रेड़ बॉल और रेड़ बॉल के अलाबा वाइट जर्सी में तमाम खिलारी नदेर आएंगे यह बदलाओ है और मैं भी कहना चाहता हूँ कि इस कारिक्रम में बतर मुख्य अति थी माननिये जीला धिकारी अरविंद कुमार बर्मा जी आएंगे फुलिस अधिक्चक सुसील कुमार जी होंगे जो पहला मैच होगा 24 जनवरी को जिसमें मधवनी और बखडी के बीच खिला जाएगा दूसरा मैच मैं राकेश नायक MPL Organizing Committee के प्रवक्ता आप सभी पत्रकार बंधुओं का प्रेश कंस्फरेंस में हार्दिक अभिनंदन एवम स्वागत है सबसे पहले हम बता दे कि जो भी यहाँ पत्रकार उपस्तित हैं जिसमें मधवनी न्यूज के इडिटर एंड चीफ विक्रम भगत नागवनसी जी हैं आप हैं अब्दुल राजिक जी जो की गाउंगाउं न्यूज के इडिटर एंड चीफ हैं आप हैं रंजीत कुमार जी जो की खबर आज तक के इडिटर एंड चीफ हैं आप हैं हीरा सर्मा जी जो की डिजिटल बिहार न्यूज के पत्रकार हैं साथ ही हमारे आयोजन समीती के जो मीडिया प्रभारी है सब पत्रकार भी है जो की मिथला संचार के पत्रकार और प्रफेसर प्रभुनात मिस्राजी है सभी को स्वागत करते हुए मैं आपको जानकारी देदू कि प्रेस कंफरेंस करने का उदेश है खेल से जुरी सभी जानकारी आपके माध्यम से आम जनों तक पहुँचे जिससे की लोग राम निरंजन जनता डिग्री महविद्याले में आयोजीत होने बाले बर्ष दोहजार 24 का किर्केट से संबंदित सभी जानकारी से अपडेट रहे इसी क्रम में मैं आपको बताना चाहता हूं हमारे बीच मंचा सीन है इस करेक्रम में चेयर परसन राजेश कुमार सहमुखिया मधवापूर साथ में दाइयोर सन्योजक जोकी सरपन्च मधवापूर इस साइट मे इस महाविद्याले के प्रिंसपल प्रफेसर जैवंत मिस्रा जी दाइने साइट हमारे साथ है इस एवजन समीती के कोशा अध्यक्ष जोकी प्रभारी कोशा अध्यक्ष है और यहां प्रभुनात मिस्रा जी जोकी मिडिया प्रभारी है पीछे से बात करें तो उपाध्यक जी हैं जो कि उससे बात करें तो सतेंद्र कुमार जी और साथ में हैं मिसरा जी हैं और कुमासंकर गुप्ता जी सबीटिति में मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि आप हमें सहयोग करें जिस्ते की लोग अधिक से अधिक यहां पहुचे अब इसे जानकारी के लिए हमा मंत्रीत करना चाहेंगे आपको पूरी जानकारी देंगे आधरनी अध्यक्ष स्री राजेस कुमार जी नमस्कार जिस तरह अभी सारी दुनिया परभुश्री राम चंद्र जी के प्रान परिटिष्ठा में लगे हुए हैं 22 ता जोर सोर से 24 तारीक के लिए लगे हुए हैं और बहुत जल्द आप लोगों को महा मुकावला का प्रदर्शन दिखलाया जाएगा बस दो दिन रह गया है और आप लोगों से विशे साग रहा है कि ग्राउंड पे आकर सांती ढंग से इस मैच का आनंद उठाएंगे और हमारे जो MPL का उद घाटन करने आ रहे हैं हमारे जीला के जीला ध्यक जीला अधिकारी डीम सहाइब और एस्पी सहाइब और जीला के मेर सहाइब और बगल देश अपने नेपाल से भी वहां से भी हमारे गेस्ट आ रहा हैं वहां के डीम मोहतरी जीला के और एस्पी सहा इसके बाद वहाँ के मेर साहिब है और हमारे बगल नगर निगम नगर पंचायद जो है मठ्यानी वहाँ से हमारे हडी मंडल जी मेर साहब भी आ रहा है और यहाँ पे भारत और नेपाल के बीच पहला मैच देखने को आप लोगों को मिलेगा जो बेटी रोटी का समंध को दर साता है भारत से मध्वनी जिला की टीम और नेपाल से महतरी जिला की बखरी की टीम के साथ opening मैच करवाया जाएगा तो आप लोग opening में भारी से भारी संख्या में आकर के इस opening का अनंद उठाने का प्रयास करें नमस्कार मैं सन्योजक बल्राम कुमार जा आप सभी मीडिया बंदू का हर्दी कवनेंदन स्वागत के साथ जितने भी खेल प्रेमी हैं मैं सभी से ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग 24 जनवरी से 11 फरवरी तक क्रिकेट का जो महा कुम आरेंजेसी के ग्राउंड पे जो लगता है हर साल इस बार भी लगने जा रहा है आप लोग आईए और देख रहे हैं कि हमने अपने गेश्ट को आमंतरन कार्ड बना रखा है और हमारे जिला के कैप्टन यह हमारे डियम सहाब पुलीस के कैप्टन जिला से स्पी सहाब और मित्र राष्ट के महतरी जिला के डियम सहाब स्पी सहाब मेर सहाब हमारे मधवनी जिला के मेर सहाब पूप मेर सहाब बगल मठ्यानी के मेर सहाब और इसके अलावे इस पंचायत प्रखंड सहीत अगल बगल के जो भी घ्यानमान लोग हैं जो भी राजनीती बैखती हैं सभी को इनवाइट किया जाएगा और सभी लोग इसमें गरिवामे उपस्तिती में उध्गाटन मैच होग आयोजन समीती के तमाम अध्यक तमाम सदसिगन के हादी का भनांदन करेची जयोड़ दर जयोड़ जयुड़ आई से हमरा लेल गौरवशाली च्छने गौरवशाली अही लेल नहीं के बल कि यज़ हम क्रिकेट के टूनामेंट के आयोजन होई है बलकि जही स्थिती में हम सब चलों वही में आई जुबक के आई समीति के ग्राउंड उपलब्ध करा सक लों ताइ के लेल हम सब अपना आके गवरबसाली महसूस करेची देखा जाओ खेल हम सब बस तुत मूलता शिक्षक ची आज सिक्षक कोनों ने कोनों रूप में सिक्षे परदान करेचा थे खेल सुह सिक्षा के प्रेक्टिकल माध्यम खेल में नेकेवल एक्सरसाइज मनोरंजन होई छे नेकेवल मनोरंजन होई छे एक्सरसाइज होई छे अनुसासन लोग सिखाई छे सांगाठनिक छमता के विकास होई छे धैर्ज के विकास होई छे मूलता जे मानव जीवन में सफलता के वो प्रैक्टिकली लोग खेल के माध्यम सब्राप्त करिया। और खेल में कहब जीत होई छै तो वो जीत के उन लास के संग्यमित करा के जैशे हो गुन प्राप्त होई छै अहारला पर्पुनह नया स्तर सजय लोग जोस प्रयास करिया आहु गुन के विकास होई छै अंतिम बात सब सब महत्पूर्ण जवाब देही होई छे कोनो ठाम खेलक मैदान में आयोजन समीती के बिभिन तरह के आफात उपद्रब होई छे से समाजिक आप उपद्रब से हो होई छे क्रिकेट के खेलारी द्वारा से हो उपस्ती तो कैल जाई छे तो इस सब के धर्ज पूर्वक बतार गार्जियन इस सब जचे से करतवे के निर्वाहन कराईथ अही कामनाक संग हम अपन बात समाथ करेजी नमस्कार मैं MPL Media प्रभारी प्रभु मिस्रा जैसा कि आप आप लोगों ने तमाम चीजों से अबगत हुए अपने आपको हमारे MPL आयोजन समीती के अध्यक्ष राजिस कुमार जी ने आपको बताये विस्त्रित जो कारिकरम कैसा रहने वाला है तरसल MPL आयोजन के जो सात्मा आयाम है और इस आयाम में हम लोगों ने कुछ बदलाव करने की कोशिश की है हालाकि ये नहीं है कि पहली बार ये बदलाव हुए हैं बीच-बीच में बदलाव होता रहा है बदलाव हम लोग करते आ रहे हैं और बदलाव पर कुछ में आपको जानकारी कराना चाहूंगा, बदलाव यह है इस टुनामेंट में, जो आज से पिछले दो जुट टुनामेंट हम लोगों ने करवाया था, उसमें हम लोगों ने क्या किया था, तो वाइट बॉल और रंगीन ड्रेस कोट का हम लोगों ने इ रहे हैं, और रंगीन क्रिकेट जादा आज कल बढ़ रहा है, इस हिसाब से हम लोगों ने उस चीज को लाया था, लेकिन एक बार हम लोगों ने फिर से क्या किया है, तो फिर से इंप्लिमेंट यह हो रहा है कि मेट को हम लोग चेंज करके, पहले मेट दो साल ने चला था, म वाइड जर्सी का मतलब यह होता है, कि खिले हुए खिलारी नजर आते हैं, ग्राउंड में कहीं भी रहे हैं, तो आपको पता चल जाएंगे, चुकि यह लोकल किर्केट है और लोकल किर्केट है, तो निएर वो गैप ज्जादा नहीं होता है पबलीक, और पबलीक और खिल करेंगे कि बिकैट पर हम बात करेंगे तो मीटी के बिकैट पर रेडबाल और यजर्सी तमाम खीलारी नदेर आएंगे यह बदलाओ बड़ी बात यह है कुछ अलग इस बार हमारे इस आयोजन को तेखनों को मिल सकता है आप लोगों को जैसे कि बताया कि जिला पदाधिकारी उद्गारन करता होंगे आएंगे हमारे इसलिए सुखत छन है मधवापुर्ण के लिए सुखत छन है MPL आयोजन के लिए कि जिला सकेजी करा हैंगे आयोजन से समन्दित गी पुना आप सबढ़ी को जैनकारी देले कि सरपरतहम हम एक कहना चाहते हैं कि 24 जन्वरी को जब हमारा सुखारम हो और इस कारिक्रम आ तो 10 वजे से संस्क्रिती कारिक्रम होगी तो 10 व狂च matter किरिया अपनाई जाएगी और 12 बजे के तुरत बाद मैच का आयोजन हो जाएगा जिसके रिगार्डिंग में आप यह बताना चाहता हूँ अधरने सभी पत्रकार बंदुग को कि इस कारेक्रम में बतर मुख्य अति थी मानेचिये जिलाधीकारी अर्विंद कमार बरमाजी आएंगे पुलिस अधिक्चक सुसील कमार जी होंगे साथ ही अनुमंडल que पधाधीकारी कमाने भी उपस्तिति उनकी रहेगी और जहां तक बात यह है कि सभी जनप्रतिदी भी मौजूद रहेंगे मेर सहाबी रहेंगे अब मैं इनके अलावा मैं आपको महत्पूर्ण जानकारी आपको देना चाहता हूं दरसक सुनना चाहते होंगे कि कि इनके इनके बीच कौन सा म गेम खेला जाएगा जिसके अंतरगत नक आउट लीग का जो पहला हम सीडूल पेस कर रहे हैं इस प्रकार है जो पहला मैच होगा 24 जनवरी को जिसमें मधवनी और बखडी के बीच खेला जाएगा दूसरा मैच 25 जनवरी को जो पुर्णिया एबं सीता मढ़ी के बीच खेल जाएगे चोथा मैच की बात करें आप तो 27 जनवरी को कटिहार और धनाउजी धनसा नेपाल के बीच खेले जाएगे पांचमा मैच जो होगा 28 जनवरी को जो दर्भंगा और जैनगर के बीच खेले जाएगे चाथा मैच जो होगा जो 29 जनवरी 2024 को मुझाफरपूर और अलिनगर के बीच जो बेनीपूर की टीम है उनके बीच खेले जाएगे सातमा जो मैच होगा 30 जनवरी 2024 मुंबई महराष्टर और करनाली प्रदेश नेपाल के बीच खेले जाएगे जो नेपाल का one of the most popular team करनाली प्रदेश कहे जाते हैं और आठमा और अन्ती मैच जो नकाउट लीग चरन का होगा 31 जनवरी 2024 राची जहारखंड और लुधियाना पंजाब के बीच जो की quarter final के नाम से हम लोग जानते हैं पहला quarter final 2 February 2024 अर्थात जो पहला मैच जीतेगी ओ आठमे मैच जीतने वाले टीम के साथ होगा दूसरा मैच जो quarter final का होगा तीसरे बीजेता और साथ में बीजेता के बीच तीसरा जो quarter final का मैच होगा चौथा बीजेता और छठे बीजेता के बीच और चौथा एबं अन्तिम जो quarter final का मुगावला खेली जाएगी इस राम निरंजन जन्ता डिगरी महाविदाले के प्लेग्राउंड मे चार फेबरी क को जो की फेबरेटी को जो की 4 राम अन्तिम होगा चौता बीजेता और 5 भीजेता पीर सुपर फोर के बाद सुपर टू जो की इसमी चुने जाएग तो चार सेमी idle का मैच खेला जाएगा साथ फेबरड़ी दोहजार चौविस पहला विजयता भरसेच चौथा विजयता फिर दूसरा में जो खेले जाएंगे आठमा आठ तारीको जो की दूसरा विजयता और तीसरे विजयता के बीज़ इसके बाद इन मुकाबलों के बाद जो महत्पूर्ण मुकाबला होता है फा फेबरड़ी रवी बार को आयोजित किये जाएंगे उस दिन की मुकाबला सो समय 11 बजे प्रारंब कर दिये जाएंगे और महत्पूर्ण मात सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें किसी प्रकार की बदलाव की संभावना आयोजन समीती के पास सुरक्षित है अपने हिसाव से बदलाव कर सकती है जो कि हम लोगे पास सुरक्षित है समय को देखते हुए और महत्पूर्ण मात यह मैं बतना चाहूंगा जो हमारे दर्सक हैं दूर दराज से आते हैं तो यह जानकारी आप अपने पास रख ले कि जो हम लोग का MPL है आपके साथ विश्वास के साथ ख़ करने के पिछ उदेश होता है कि आपको जन जागरू करें और हम लोग जब आते हैं तो चारो साइड साफ सफाई ख्याल भी रखें आपकी हमारे लिए अप्यक्षित रहता है और हम लोग आपके लिए भी कार्य करते हैं इसी बात को कहते हुए आप सभी पत्रकार कि फाइनल की मुकावलाव इन अतीतियों के अलावे इस अभी लोग तो रहेंगे रहेंगे इनके अलावे बिहार सरकार के उद्योग मंत्री माननिये समीर कुमार महासीर जी भी फाइनल में कब विर्तरन करने के लिए आएंगे इसके साथ सभी को धिर सारी बधाईबब पर झाले